राधे राधे दोस्तों आपका हमारे चैनल गुड वाइब्स पर स्वागत है। अकेलेपन से गुजरते हैं। ये वीडियो आपको मोटिवेट करेगा और एक सफल जीवन की उचाईयों तक पहुँचने के लिए प्रेरित करेगा। तो चलिए, शुरुआत करते हैं। गुरु अपने शिश्यों को उस ज्ञान का अनुसरन करने के लिए कहते थे। उस ज्ञान को अपने व्यभारिक जीवन में उतारने को कहते थे। एक बार उस आश्रम में एक समराट अपने बेटे को लेकर पहुँचा। उस समराट ने उस गुरु से प्राठना की कि आप मेरे बेटे को अपने आश्रम में रहने दे और अपने तरीके से उसे ज्ञान दे। उसे इस आश्रम में बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि वो किसी समराट का बेटा है। उसे बिल्कुल साधारन शिश्यों की त तो तुम्हें दूसरों की तरह अपने आपको साधारन समझना होगा। यही ग्यान ग्रहन करने की सबसे पहली सीड़ी होती है। तुम निश्चिंत रहो, आज से तुम्हारे बेटे की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर रही। यह कहकर गुरु समराट के बेटे को अपने साथ लेकर समुद्र के किनारे टहलने के लिए निकल गए। आश्रम के बाकी सभी बच्चे उस समराट को देख रहे थे। समराट अपने बेटे को अपने रत पर बिठा कर लाया था, जिससे सभी बच्चे समझ गए थे कि ये लड़का समराट का बेटा है। इसी वजह से आश् और बारा वर्ष की आयू में उसके पिता उसे अपने से दूर छोड़कर चले गए थे। ये सदमा वो बच्चा सहन नहीं कर पा रहा था, वो नहीं समझ पा रहा था कि उसके पिता उसकी भलाई के लिए उसे उस गुरु के पास छोड़कर गए हैं। उसे रोते हुए अकेला आता है और अकेला ही जाता है। जितनी जल्दी जो इनसान इस बात को समझ लेता है, वो उतनी जल्दी आत्म घ्यान के रास्ते पर निकल पड़ता है। गुरु ने अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कहा कि जो इनसान अकेला रहना सीख लेता है, वहीं खुद से प अस्या आ सकती है, लेकिन कुछ दिनों के बाद तुम इसे आत्मसात कर लोगे, उसके बाद तुम्हें यही जगह बहुत अच्छी लगने लगेंगी, ये जगह तुम्हें अपनी महल जैसी लगने लगेंगी। और जब हम किसी एकांतवासी गुरू की आँखों में वो शान्ती देख लेते हैं, तो हमारे हृदय से भी सारा भार हट जाता है, मन एकदम निर्मल हो जाता है। जब समराट का बेटा रात्री का भोजन करने के लिए भोजन कक्ष में पहुंचा, तो आसपास के सभी शिश्य उसके पास आने लगे। उन सभी को पता था कि ये समराट का बेटा है, और अगर हम इससे दोस्ती कर लेते हैं, तो उससे हमारा बहुत फाइदा होने वाला है। यही सोचकर आश्रम के ज्यादतर शिश्यों ने उसे घेर लिया था। बस कुछ बच्चे जो अकेले रहने का महत्य समझते थे, जो दिखावे में विश्वास नहीं करते थे, वो उस समराट के बेटे के पास जाने की बजाए अपना पूरा ध्यान खाने पर लगा रहे थे और एकांत में बैठ कर अपना भोजन कर रहे थे। कुछ दिनों के बाद समराट के बेटे की आश्रम के ज्या आसपास अपने मित्रों से घिरे होकर वही दिन चर्या उसने इस आश्रम में भी अपना ली थी। ऐसा नहीं था कि गुरू को ये सब पता नहीं था पर गुरू उसे अलग तरीके से ज्ञान देना चाहते थे। इसे खाना पड़ेगा, इसे अहसास कराना पड़ेगा कि अकेले रहने से ही तुम अपनी शक्तियों को जान पाओगे। ये सीख देने के लिए गुरू एक दिन उस शिश्य को अपने साथ एक पहाड़ी की छोटी पर ले गए। पहाड़ी पर पहुँचकर गुरू ने उसे शिश्य से कहा कि अब तुम्हारा ग्यान पूरा हो चुका है, बस एक आखरी रात तुम्हें यहां पर बितानी होगी, उसके बाद अगले दिन शाम को मैं तुम्हारे राजमहल में तुमको पहुचा दूँगा। वो बच्चा तो ये सुनकर बहुत खुश हो गया कि अब म मेरे दास और दासियां, सारी भोग की वस्तू ये मेरे पास होंगी। उस शिश्य ने गुरू से पूछा कि गुरू जी मुझे आज रात आप यहां पहाडी पर क्यों छोड़ रहे हैं, आखर मुझे कौन सा आखरी ग्यान यहां से मिलेगा। गुरू ने मुस्कुराते हु अगले दिन अगर तुम उस बास की खुवियां मुझे बता पाए, तो मैं तुम्हें तुम्हारे राजमहल वापस भिजवा दूँगा। और हाँ, सुभा आने से पहले एक बात पर और ध्यान देना है, एक चरवाहा यहां पर अपनी भेडों को चराने के लिए आता है। तुम्हें उन भेडों की गतिविधियां भी देखनी है। याद रखना, बाज की गतिविधि रात को और भेडों की गतिविधि सुभा। कहकर गुरु अपने आश्रम में वापस लोट आए और वो बच्चा वहीं पर उस चट्टान के पीछे खड़ा हुआ उस बाज का इंतजार करने लगा। काफी वक्त बीद जाने के बाद वहाँ पर एक बाज अपने बच्चों के साथ पहुँचा। समराठ के बेटे ने पूरी रात उस बाज की गतिविधी बड़े ही ध्यान पूर्वक देखी और सुबह होने के बाद जब चरवाहा वहाँ पर अपनी भेडों को लेकर पहुँचा तो उसने एक अभूत पूर्व द्रिश्य देखा। उसने देखा कि वो बाज भेड की एक मेमने को अपने पंजों में दबा कर आस्मान में उड़ गया। उसने उस भेड के बच्चे का शिकार कर लिया था। ये सारा द्रिश्य देखकर वो बच्चा आश्रम में वापस अपने गुरु के पास पहुँचा। इससे पहले की गुरु उससे कुछ पूछते। उसने गुरु को प्रणाम करते हुए कहा कि गुरु देव आप आश्रम के सभी बच्चों को यहां पर बुला लीजिए। उदाहरन के लिए एक तोता हम सभी ने देखा है, तोता बोलता तो बहुत है, लेकिन कभी उँचा नहीं उड़ पाता। लेकिन एक बाच जो की हर समय शांत रहता है, वो आकाश को भी छू सकता है, उसमें आकाश को भी छू लेने का सामर्थ्य होता है। जब भी एक बात अपने शिकार को निश्चित कर लेता है, तो वो उसी शिकार पर अपनी नजरें गड़ाए रहता है, चाहे वो कितनी भी उचाई पर क्यों ना हो, चाहे कितना भी बड़ा तूफान क्यों ना जाए, लेकिन उसकी नजर हमेशा अपने लक्षे पर स्थिर रहती है, आज सुबह, जीज बास को मैंने देखा, उसने हर भेड को अपना शिकार नहीं बनाया, बल्कि उस भेड के जुंड में से, उसने उस भेड के मेमने को अपना शिकार बनाया, उस बास की तरह हमें भी अपना ध्यान अपने एक ही लक्षे पर स्थिर रखना तीसरी बात जो मैंने उस बात से सीखी और जो हम सभी को सीखनी चाहिए वो ये है कि बाज कभी भी दूसरे पक्षी के साथ नहीं उड़ता, वो हमेशा आकाश में अकेला उड़ता है. इससे हमें ये सीख लेनी चाहिए कि हमें कभी भी छोटी सोच वाले लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए आखिरकार हम भी वही बन जाते हैं जिनके साथ हम रहते हैं इसलिए या तो बड़ी सोच वालों के साथ रहो या फिर अकेले रहो क्योंकि जब हम अकेले रहते हैं तभी हम खुद की ताकत और खुद की कमजोरियों को जान पाते हैं कमजोरियों को जान कर उनको दूर कर सकते हैं और अपनी ताकत को जान कर उसका सही इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन वो तभी संभव होगा, जब हम अकेले रहना सीखेंगे. चौथी सीख, जो हमें एक बाज से लेनी चाहिए, कि एक बाज हमेशा अपनी सीमाओं से उपर उठकर उड़ता है. जब तूफान आता है, तो हर एक पक्षी अपने घोंसने की तरफ भागता है. खुद को छुपाने की जगह ढूंडता है, लेकिन बाज ऐसा कुछ भी नहीं करता. वो खुद की सीमाओं को तोड़कर बादलों से भी उपर उड़ने का प्रयास करता है. हवाएं उसे थपेडे मारती हैं, पंक उसके बाहरी हो जाते हैं, पानी और धूल की वजह से उसे कुछ दिखाई नहीं देता, लेकिन वो फिर भी आस्मान की तरफ उड़ता रहता है, और अंततह बादलों से भी उपर निकल जाता है, और वहाँ तब तक उड़ता रहता है, जब तक मौसम ठीक नहीं हो जाता. अपनी सीमाओं को सिर्फ इसलिए तोड़ पाता है, क्योंकि वो समस्या के आने पर उससे घबराता नहीं है, उससे डर कर बचने का प्रयास नहीं करता, बल्कि एक सकारात्मक नजरिये के साथ उसका सामना करता है. जीवन में चाहे कितनी भी अर्चने क्यों ना आए, हमें उन अर्चनों से लड़ना चाहिए, ना कि उनसे डर कर, कहीं छुपकर बैठना चाहिए. बहादुर तो वो लोग होते हैं, जो तूफानों से टकरा जाते हैं, पाँचमी बात, जो हम एक बात से सीखनी चाहिए, कि बाज कभी भी अपने घोंसले में घास के कोमल तिनके नहीं रखता, जो तिनके एक कोमल होते जाते हैं, वो उन्हें निकाल कर फेंकता रहता है. उसी तरह, चाहे कितनी भी आराम दायक जिंदगी आपको मिली हो, लेकिन उस आराम से उपर उठकर, अपने आलस्य को तोड़ कर, जीवन में महनत करते रहना चाहिए. जीवन में पसीना बहाना चाहिए, शारिरिक महनत करनी चाहिए. अपने घोसलें से कोमल तिन के उठा कर फेंक दो, और आज ही अपने आलस्य को तोड़ कर निकल पड़ो. हर दिन अपने आपको चुनौतियां दो, हर दिन मुश्किलों से लड़ो, क्योंकि वही मुश्किलें तुम्हें मजबूत बनाएंगी. जंगल के राजा शेर को भी जुन्ड बना कर शिकार करते हुए देखा जा सकता है. लेकिन बाज हमेशा अकेला शिकार करता है, क्योंकि वह जानता है कि भीड होसला तो देती है, मगर साहस छीन लेती है. आदमी को हमेशा अकेले ही आगे बढ़ना होता है. यही कारण होता है कि वो जल, थल और नभ सभी जगहों पर अपने शिकार का पर्चम लहरा सकता है. बाज की उम्र लगभग 70 साल की होती है, लेकिन 40 साल में ही उसका शरीर बूढ़ा हो जाता है. नाखून उसके पैरों में ढसने लगते हैं, पंक उसके शरीर में चिपक जाते हैं, उसकी चौँच मुड़ जाती है, उसका शरीर भारी हो जाता है. ऐसी स्थिती में शिकार करना तो क्या उड़ने की भी हालत नहीं रहती उसकी? ऐसे में उसके पास सिर्फ दो विकल्प होते हैं. पहला, या तो वह खुद की इस अवस्था को स्विकार कर लें और भूखा प्यासा मर जाए या किसी दूसरे जानवर का शिकार बन जाए. और दूसरा विकल्प ये होता है कि वो छेह महीने एक बहुत ही दर्दनाक प्रक्रिया से गुजरे और खुद को फिर से पहले जैसा मजबूत बना लें. लेकिन बाज तो बाज है, वो दूसरा विकल्प चुनता है. इसके लिए वो खुद को एक बहुत ही उंचे पहाड़ पर ले जाता है, जहां वो पहले अपनी चोंच से अपने सारे पंक खीच-खीच कर उखाड़ देता है, और फिर चटान पर पैर मार मार कर अपने पंजे तोड़ देता है, उसके बाद उसी चटान पर अपनी चोंच को पटक-पटक कर तोड़ देता है, और इस लहुलुहा नवस्था में खुद को दूसरे जानवरों से छुपाता फिरता है। अपने आपको तयार करना पड़ता है, वरना हमारा भी शिकार हो सकता है। हम भी पीछे रह सकते हैं। इसके बाद समराट के बेटे ने भेडों की विशेशता बताते हुए कहा कि भेड हमेशा जुंड में चलती है। उन्हें जुंड में एक साथ चलने से हिम्मत मिलती है, लेकिन जैसे ही उन पर शिकार होता है, वैसे ही वो भीड तितर-बितर हो जाती है, और उस पूरी भीड में से एक भी भीड अपने साथी की मदद करने के लिए वापस नहीं लौटती। इससे हमें ये सीख मिलती है कि हमारे साथ कितने भी लोग खड़े हो, किसी पर भी यकीन नहीं करना, यकीन करना तो खुद पर करना, क्योंकि बुरा समय आने पर वो भीड कब तितर-बितर हो जाएगी, आपको पता ही नहीं चलेगा। गुरु को प्रणाम करते हुए समराठ के बेटे ने अपने गुरु से कहा कि गुरुदेव अगर मुझसे कोई सीख रह गई हो, तो कृप्या करके आप बताने की कृपा करें। वो आसमान में अकेला उड़ता है और अकेला उड़ने की वजह से वो अपनी ताकत और अपनी कमजोरियों को जान पाता है। इसके बाद गुरु ने अपनी बात खत्म करते हुए कहा कि मैं आज रात इस समराठ के बेटे को इसके राजमहल में छोड़ने के लिए जा रहा हूँ। क्योंकि इसके सीख यहाँ पर पूरी हो गई है और ये कहकर गुरु उस समराठ के बेटे का हाथ पकड़ कर राजमहल की तरफ रवाना हो गए और बाकी के सभी बच्चे उन्हें पीछे से जाते हुए देखते रहे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद राधे राधे।